हेलो दोस्तों, मैं अमित एडवर्ड एक बार फिर से अपने चैनल में आप लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। जैसे कि आपने थंबनेल थंबनेल में पढ़ा है, देखा होगा दोस्तों कि मैंने वैक्यूम के बारे में बात किया है। तो double stage vacuum pump क्यों ज़रूरी होता है इसके बारे में मैं पूरी इस वीडियो में जानकारी दूंगा। जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें हम कंप्रेसर को चेंज किए दोस्तों, और ये जी वन का गोदरेज का कंप्रेसर है और इसका हम vacuum double stage vacuum pump से करेंगे। और इसमें फ़ायदे क्या होते हैं इसके बारे में मैं पूरी आगे पूरी एक्सप्लेन करूंगा दोस्तों। जिस प्रकार से देख रहे हैं, इससे पहले हमने दो साल पहले इसका कंडेंसर कॉइल को चेंज किया था दोस्तों, और अंदर का हम दिखा रहे हैं इसका एवापोरेटर कॉइल को भी हमने चेंज किया था दोस्तों। इस बात को कर करीबन लगभग दो साल हो चुके हैं। और उसके बाद जब हमने इसको चेक किया दोबारा, जब कंप्लेन आया तो देखते हैं कि उसका कंप्रेसर फेलियर हो गया था दोस्तों। तो कंप्रेसर का ख़राब हो गया था, तो अब हम उसको चेंज करके डबल स्टेज, जिस प्रकार से ये लेबल गाइड है जो आ, हर कस्टमर के लिए है और टेक्नीशियन भाई नहीं जानते वो बताएंगे डिफ्रास्ट कितने दिन में करना चाहिए, सब इस लेबल में लिखा रहता है दोस्तों। और ये सबके लिए है वीडियो, ये कस्टमर लोगों के लिए भी है दोस्तों। ये एवापोरेटर कॉइल बोलते हैं, नॉर्मल में इस आम भाषा में इसे फ्रीजर बोलते हैं। अगर ये फ्रीजर में चक्कू लग जाता है या नाइफ़ या कोई भी स्क्रू ड्राइवर लगाते हैं तो इससे ये ख़राब हो जाता है। तो दोस्तों उसके कारण हमें इसको नया लगाना पड़ता है। और इसका हमने अच्छे से पहले ही सब कार्य किया था और इसमें हमने 11 फीट कैपिलरी भी लगाया था दोस्तों। तो जिस प्रकार से आप देख रहे हैं अभी हमने उसका आ, इसके अच्छे से हमने वैक्यूम की पहले, और वैक्यूम करने के बाद अभी हम होल्ड किए हैं। अब होल्ड करने के बाद इस टंकी में हम नाइट्रोजन, ड्राई नाइट्रोजन का इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारे पास बड़ी टंकी है और दोस्तों छोटी नहीं है साइड ले जाने के लिए, तो हम इसका इस्तेमाल करते हैं। अगर आप बिगनर है तो इसका ऐसे इस्तेमाल ना करें क्या, क्योंकि जिसको अगर नहीं आता वो काम नहीं कर सकता दोस्तों। इसमें हमने एक सौ बीस पी एस I का प्रेशर हम सिर्फ डालते हैं। जिस प्रकार से आप देख रहे हैं नाइट्रोजन का प्रेशर अब हम डालने वाले हैं दोस्तों। अब इसका हम कनेक्शन को खोल रहे हैं और ये डबल स्टेज का हमारा जो पंप है उसके बारे में मैं पूरी जानकारी इस वीडियो में दूंगा। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि नाइट्रोजन ही एक सही समाधान होता है, प्रक्रिया होता है इस कार्य करने के लिए। जैसे कि हम देख रहे हैं इसको कंप्रेसर चेंज किए हैं। जब कंप्रेसर पूरी चेंज करने की हर वीडियो मैंने बताया है, पर इसमें double stage vacuum pump से हम कैसे कार्य करेंगे और कैसे हमको नाइट्रोजन का इस्तेमाल करना है इसके बारे में मैं जानकारी दे रहा हूँ। तो जिस प्रकार से हमने अभी पहले वैक्यूम किया, फिर हम नाइट्रोजन का हम इसमें फ्लैशिंग भी कर चुके हैं और इसको फ्लैशिंग को हम नहीं दिखा रहे हैं दोस्तों, और नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा फ्लैशिंग कैसे होता है। और देखिए हमने इसमें सिक्सटी पी एस I का प्रेशर ओनली सिस्टम में डालेंगे, इससे ज़्यादा अपन नहीं डालेंगे। जिसका भी स्टैंडिंग प्रेशर होता है उससे दस परसेंट एक्स्ट्रा ही आप नाइट्रोजन गैस का इस रिचार्ज करेंगे दोस्तों। और इसका हम इससे दो फ़ायदे होते हैं, और एक तो पहला अपना लीकेज टेस्ट होता है और दूसरा जितना भी मॉइस्चर है वो मॉइस्चर नमी सब बाहर निकल जाता है। तो हमें ऐसा आ, काम करने के लिए हमको कम से कम इसको होल्ड करके रखेंगे, आधा घंटा बहुत ज़रूरी होता है। और डबल जो हमारा स्टेज का जो vacuum pump होता है वो हमारा जो हमको माइक्रोन की आवश्यकता होती है, मेरे पास अभी डिजिटल माइक्रोन मीटर नहीं है और डिजिटल जो मैनीफोल्ड गेज आता है, मैं आने वाले समय में उसके से पूरा vacuum करके दिखाऊंगा। हमको कम से कम इसमें पाँच सौ माइक्रोन तक, कम से कम 500 से 300 माइक्रोन तक लाना बहुत ज़रूरी है और तभी हमारा पूरा सिस्टम अच्छे से कार्य करेगा। अभी हम उसका नाइट्रोजन का जब होल्ड कर दिए, और जैसे डबल स्टेज का ये देखिए सोलो नाइट स्विच है दोस्तों। इस सोलो नाइट स्विच का फ़ायदा ये होता है कि अगर हम vacuum कर रहे हैं उस बीच में हमारा अगर लाइन फेलियर हो गया या कुछ कारणवश लाइट गोल हो गई या हमसे भी हिल गया तो बोर्ड से कहीं बंद हो जाएगा, तो उस बीच में होता क्या है उतने जल्दी हम बंद नहीं कर पाएंगे, और बंद नहीं कर पाएंगे दोस्तों तो जितना भी जो मॉइस्चर वापस वो खींच लेगा और इसके अंदर का जो भी ऑयल भी है वो भी चढ़ जाएगा। इस कारण से आ, कभी भी आप डबल स्टेज अगर vacuum pump लेते हैं दोस्तों तो double stage vacuum pump लेने से पहले सोलो नाइट स्विच का चयन ज़रूर करें दोस्तों, क्योंकि बहुत से में सोलो नाइट स्विच नहीं लगा रहता है। और देखिए इसका हमने रिपीट लगाया है, स्क्रू लगाएंगे तो निकल जाता है, रिपीट गन आता है, रिवाइंड रिपीट गन होता है, उस गन के द्वारा हम इसको लगाए थे। आज से दो साल पहले की बात है दोस्तों। और इसमें हमने एवापोरेटर कॉइल और कैपिलरी ट्यूब भी चेंज किया था, पर अभी हम इसमें कंप्रेसर को चेंज कर रहे हैं और कंप्रेसर चेंज कर लिए जहाँ जहाँ हमको ब्रेजिंग करते हैं वो बहुत अनिवार्य होता है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा आप copper to M S metal में ही यहाँ पर लीकेज होने की संभावना होती है। इस जगह को आप नाइट्रोजन गैस से हम जब डाल के और उसका पूरा प्रेशर को हम जहाँ जहाँ लीकेज है लीकेज टेस्ट कर रहे हैं दोस्तों। तो ये तो सब बहुत सी वीडियो में मैं दिखाया हूँ, पर मेरा बताने का मकसद ये है कि हमें double stage vacuum pump का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि इससे double stage vacuum से हमारा अच्छा vacuum होता है दोस्तों। और सपोज़ एग्जांपल है, अगर ये आ, हमारा सिंगल स्टेज अगर हमारा हज़ार माइक्रोन ला रहा है तो ये हमारा 500 माइक्रोन, चार सौ, साढ़े तीन सौ माइक्रोन आ लाएगा दोस्तों। पर हमारा vacuum pump पे डिपेंड करता है कि हमारा अच्छा कंपनी का vacuum pump होना चाहिए और समय समय में हम vacuum pump का वैक्यूम vacuum pump का ऑयल को चेंज बहुत करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। और vacuum pump का ही ऑयल उसमें चार्ज करेंगे vacuum pump में। तो vacuum pump हमारा सिस्टम के लिए बहुत अच्छा होता है। अगर हम बैड और गुड प्रैक्टिस में काम करते हैं तो ये सब सिस्टम हमारे पास होना चाहिए और हमको समय देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारा भी समय काफ़ी कीमती होता है। जिस प्रकार से हमने सिक्सटी पी एस I का ही प्रेशर इसमें गैस को चार्ज किया है दोस्तों। और हम इसमें कम से कम बीस से तीस मिनट तक का हम इसमें नाइट्रोजन गैस को हम होल्ड करके रखेंगे। जो बची खुची नमी है अच्छे से vacuum करेंगे और vacuum करने के बाद फिर हम ये वेट करके हम इसे रेफ्रिजरेंट को चार्ज करेंगे दोस्तों। और जिस प्रकार से आज मेरी कोशिश रहती है कि छोटी छोटी बातों को बताने की मैं कोशिश में लगा रहता हूँ। रेफ्रिजरेटर बहुत सारे मैंने इस वीडियो में अपलोड किया है और हर तरीके से समझाने की कोशिश किया हूँ, क्योंकि एक ही वीडियो में हर बातों को नहीं बता सकते दोस्तों। इस कारण से हमें छोटी छोटी बातों को दिखाने की कोशिश में रहता हूँ। और अब ठंड का समय आने वाला है दोस्तों, अक्टूबर का महीना चल रहा है और वीडियो अब काफ़ी थोड़ा लॉन्ग टाइम पे आ रहा है और आएगा दोस्तों, क्योंकि अब ठंड होने के कारण हमारे पास कार्य कम हो जाएगा दोस्तों, तो उसमें माइंड मत करिएगा। और गर्मी में हम प्राय गर्मी के समय में रेगुलर हमारा वीडियो बनेगा, हर प्रकार की मैं जो जानकारियाँ हैं वो देने की कोशिश में लगा रहूँगा निरंतर दोस्तों। और इसमें मेरा मेन मकसद था कि हमें vacuum pump का अगर चयन करते हैं तो अच्छे vacuum pump का चयन करिए और double stage में ही कार्य करिए दोस्तों। तो इसमें फ़ायदे ये होते हैं दोस्तों, फ़ायदा है सबसे पहले हमारा नॉइस नहीं आएगा कंप्रेसर में, आवाज़ नहीं आता, जो साउंड प्रॉब्लम आता है वो नहीं आएगा, रेफ्रिजरेंट कम चार्ज होगा, कूलिंग बहुत अच्छे से होगा दोस्तों। और कंप्रेसर का जो लाइफ है बहुत लंबी लाइफ हो जाती है दोस्तों। अगर हम वैक्यूम सेल्फ vacuum करते हैं और क्या कहते हैं कंप्रेसर से vacuum करते हैं तो उसमें कंप्रेसर से vacuum नहीं होता दोस्तों, और सेल्फ vacuum भी नहीं होता है। आपको मैं बता रहा हूँ, देखिए जिस प्रकार से देखिए अब फिर से हम इसको vacuum कर रहे हैं, देखिए कितना मॉइस्चर है, जो नमी है वो सब और दिख रहा है, स्टीम होके बाहर निकल रहा है दोस्तों। तो इस पर आप गौर करिए, ऐसा होता है दोस्तों, और ये घबराने वाली बात नहीं है। अगर नए हैं तो आ, ये ऐसा होता है, आप ध्यान देंगे और ध्यान से काम करेंगे, अच्छे टूल्स का इस्तेमाल करिए दोस्तों। और ज़्यादा से ज़्यादा मेरा मकसद है कि आप लोग को अच्छे से संपूर्ण बातों को बताने की कोशिश में हूँ दोस्तों। और जिस प्रकार से ख़ास हमारा vacuum अच्छे से होना बहुत ज़रूरी है। अगर हम सिस्टम को अच्छे vacuum नहीं करते हैं तो हमारा चोकिंग जो समस्या है बारंबार लगा रहता है। जैसे कि कंप्रेसर के, गोदरेज कंप्रेसर के बारे में, मॉडल के बारे में कंप्रेसर के बॉक्स में पूरा लिखा रहता है। जी वन का जो बी टी यू है चार सौ दस, चार सौ दस है, और जी टू का चार सौ पचहत्तर है, और जी थ्री का पाँच सौ दस है दोस्तों। और इसके पीछे भी सारा है डिटेल लिखा हुआ है, वाट कितना है, एक सौ बीस है, एक सौ उनचालीस है और डेढ़ सौ है, G one, G two, G three में। और दोस्तों इसी प्रकार से इसमें जो आर सिक्स हंड्रेड के बारे में पूरा लिखा रहता है, आप उसको जब भी अब लगाते हैं आप देख के पढ़ सकते हैं। और दोस्तों बी टी यू का मतलब होता है ब्रिटिश ब्रिटिश थर्मल यूनिट होता है दोस्तों, और उसी के द्वारा ये सब चयन किया जाता है और लीटर का इसी के द्वारा चयन होता है दोस्तों। और जिस प्रकार से देखिए हम ड्रायर से भी vacuum कर रहे हैं, यहाँ से vacuum करने से हमारा vacuum बहुत से अच्छे से होता है दोस्तों और टाइम नहीं लगता। और ऐसा vacuum करना ज़रूरी है, ये डबल vacuum कर रहे हैं हम। और हम डबल वैक्यूम ही काम करते हैं। हमको ज़्यादा से ज़्यादा माइक्रोन में हमको vacuum करना बहुत ज़रूरी है और जितना अच्छे से हमारा vacuum होगा, हमारा सिस्टम का लाइफ उतना अच्छा बन जाएगा दोस्तों। जिस प्रकार से जितने नए लोग होते हैं वो कार्य को आ, सारी कार्य जो है बैड प्रैक्टिस में करने की कोशिश करते हैं, एंटी मॉइस्चर का इस्तेमाल करते हैं और भी केमिकल का, पेट्रोल का इस्तेमाल करते हैं जो कि नहीं करना चाहिए। और दोस्तों ड्रायर फिल्टर का इस्तेमाल करिए और सिलिका जेल का, मैं जैसे हर वीडियो में बताता हूँ आगे भी बताता रहूँगा। और नॉर्मल फ़िल्टर लगाते हैं और एंटी मॉइस्चर डालते हैं, कंप्रेसर की लाइफ को पूरी ख़त्म कर देते हैं दोस्तों, जो कि ये सिस्टम पूरा रॉन्ग है दोस्तों। जिस प्रकार से मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, आप मेरे वीडियो को पूरा वॉच किया करो, देखा कीजिए और आप भी वैसा ही कार्य करिए जैसा कि मैं बताता हूँ। आप करके देखेंगे तब आपको समझ में आएगा, क्योंकि करना और देखने में बहुत फ़र्क होता है दोस्तों। और इसको यहाँ से हम देखिए, हम पिंच कर दिए हैं ड्रायर से भी, और वहाँ से पिंच करने के बाद हम ट्यूब कटर से काट के और वहाँ पर हम ब्रेजिंग कर देंगे और उस बीच में हमारा वैक्यूम होता रहेगा। वैक्यूम हमारा चल रहा है दोस्तों। अगर हम बंद कर देंगे तो यहाँ उन्नीस बीस हो सकता है, इसलिए वैक्यूम हम हमारा जारी है, क्योंकि सिस्टम दोनों साइड से वैक्यूम हो रहा है, हाई प्रेशर से भी और लो प्रेशर से भी, मतलब कंप्रेसर से भी हो रहा है और अपन कंडेंसर कॉइल को भी इधर से अपन कर रहे हैं और एवापोरेटर कॉइल भी यहाँ से हो रहा है। तो इससे हमारा वैक्यूम बहुत अच्छे से होता है। और अपन ब्रिज कर देंगे। ब्रिज करने के बाद अगर आपके पास ये पिंचिंग टूल्स है या कोई भी पिंच टूल्स होता है उसके माध्यम से अच्छे से आप कर सकते हैं, नहीं तो एन आर वी वाल भी आता है मार्केट में, तीस चालीस रुपए का आता है दोस्तों, उसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और अच्छे से हमने इसमें पंच भी कर दिया है और लॉक भी कर दिया है दोस्तों, और ब्रेजिंग भी हो गया है दोस्तों। और यहाँ से होने के बाद हमारा वैक्यूम अभी भी जारी है। उसके बाद फिर हम वेट करके हम रेफ्रिजरेंट को चार्ज कर देंगे, क्योंकि रेफ्रिजरेंट को चार्ज करने के लिए बहुत से जो दोस्त होते हैं लिक्विड में करते हैं, जबकि लिक्विड में उसको नहीं करना है दोस्तों। इसके वीडियो में बताया लिक्विड में अगर हम चार्ज करेंगे तो कैसे चार्ज करना है, इसका भी वीडियो है और इसका मैं लिंक दे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और एंड स्क्रीन में भी डाल दूंगा दोस्तों। और हम यहाँ देखिए पंच हो गया, पंच होने का यहाँ भी पतला हो जाता है, यहाँ पर भी हम ब्रेस कर देंगे। कभी भी दोस्तों कोशिश करिए, अगर आप बिगनर हैं, सीखने की कोशिश, जिसके अंदर सीखने की भूख होगी दोस्तों तो वो अच्छी चीज़ों को ढूंढेगा। मैं भी बहुत आ, समय से लोगों को सीख रहा हूँ और सिखाने की कोशिश में लगा रहता हूँ दोस्तों। जहाँ भी मेरे को मौका मिलता है सीखने का मैं जाता हूँ सीखने के लिए भी दोस्तों, क्योंकि सीखने का कोई उम्र नहीं होता दोस्तों, सीखने का जीवन तक, जीवन भर सीखना है हमको, क्योंकि अभी न्यू न्यू टेक्नोलॉजी आ रहा है, जिस प्रकार से अभी इन्वर्टर टेक्नोलॉजी है दोस्तों, और अभी पूरा रेफ्रिजरेंट जो अब अब जनरेशन में जो है टू नाइन्टी और आर सिक्स हंड्रेड, यही दो रेफ्रिजरेंट जो चलेंगे दोस्तों, और बाकी सब रेफ्रिजरेंट आने वाले 2030 तक वे सब बंद हो जाएंगे दोस्तों। तो जिस प्रकार air conditioner में टू नाइन्टी का ही इस्तेमाल होगा और 410 भी अभी बंद हो चुका है, 22 भी संपूर्णतः बंद हो जाएगा, 2030 तक बंद हो जाएगा दोस्तों। और R thirty D, R thirty two भी कुछ समय तक का ही है दोस्तों, उसके बाद वो भी बंद हो जाएगा। तो हमको हमको जो काम करना हाई फ्लेमेबल गैस पे हम इस्तेमाल काम कर रहे हैं तो इसमें बहुत सावधानी की आवश्यकता रहती है दोस्तों। डरने का नहीं है, डरेंगे तो ये काम भी नहीं कर पाएंगे दोस्तों, क्योंकि अगर डरेंगे तो हमसे ही गलतियां होंगी और उससे एक्सीडेंट हो सकता है दोस्तों। तो हमें केयरफुल होकर काम करना है, सावधानी से काम करना है, समय दीजिएगा, हड़बड़ी जल्दबाजी करने की आवश्यकता नहीं है। और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो अपना फ़ोन को साइलेंट करके अपना जो ध्यान है एक जगह केंद्रित करेंगे दोस्तों। जिस प्रकार से ये रेफ्रिजरेंट है आर थर्टी फोर है, ये भी एक सौ चौंतीस ए का है, ये भी रेफ्रिजरेंट कुछ समय के बाद बंद होने वाला है, संपूर्ण तरीके से बंद हो जाएगा। अब इस रेफ्रिजरेंट को हम चार्ज कर रहे हैं दोस्तों, और रिचार्ज करते करते हैं, जिस हर वीडियो में मैंने दिखाया है कि चार्ज कैसे करना है। और मैं आगे भी जित जो भी वीडियो आएगा उस वीडियो को मैं जो भी अपनी प्रक्रिया होती है और अपने ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है अपन और भी इस चीज़ को सुधारने की कोशिश में हम लगे रहते हैं। तो दोस्तों ये छोटा सा मेरा मकसद था बताने का, क्योंकि ये चीज़ तो बहुत सारे वीडियो में दिखा चुका हूँ, पर मेरा बताने का मकसद ये है कि हमें कार्य करना है तो अच्छे इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करिए। और डबल स्टेज मैं चाहता हूँ और सिस्टम भी यही कहता है कि डबल स्टेज ही से कार्य करना चाहिए, क्योंकि वही एक सही विकल्प है vacuum करने का दोस्तों। हम माना कि ये महंगा ज़रूर आते हैं, पर हमको काम करना है तो दोस्तों इसके लिए भी हमको थोड़े थोड़े सेविंग करके हम vacuum pump को अपन ले लेकर पर और हम अच्छे से कार्य को करें। और साइट में भी रहें या कहीं भी काम करें, ये हम वर्कशॉप में नहीं कर रहे हैं हम दोस्तों, ये हम सॉरी ये मेरा वर्कशॉप में ही काम कर रहा हूँ मैं। और देखिए ये छियालीस ग्राम का रेफ्रिजरेंट चार्ज हो गया, इसमें सिक्सटी फाइव रेफ्रिजरेंट चार्ज होगा दोस्तों। और वैक्यूम का मतलब ये है कि हमारा सिस्टम क्या लाइफ को बढ़ाना। अगर हम वैक्यूम, अगर सही हमारा वैक्यूम नहीं होगा तो हमारा रेफ्रिजरेंट ज़्यादा मात्रा में जाएगा, कूलिंग कम होगा और कंप्रेसर का साउंड बहुत ज़्यादा होगा और जल्द से जल्द कंप्रेसर फेलियर हो जाता है। ये यूट्यूब की ओर से हमें हैंडल मिल चुका है दोस्तों। तो ये मेरा लिंक है दोस्तों, और इसको लिंक को शेयर कीजिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों। और देखिए 52 ग्राम्स अभी तो चला गया है, क्योंकि रेफ्रिजरेंट जो होता है धीरे धीरे जाता है दोस्तों, और उसमें आइसिंग आना चालू हो जाता है। जब लिक्विड में जब जाएगा तो देखिए आइस आता है दोस्तों। तो आइस आएगा तो आइस जैसे ही आएगा दोस्तों तो उसके बाद रेफ्रिजरेंट बहुत धीरे धीरे जाएगा दोस्तों। तो इसका मतलब ये नहीं होता है कि आप वो करिए, वॉल को आप बंद कर दीजिए, थोड़ा देर के बाद जब वो गर्म होगा, गर्म होने के बाद धीरे से मॉइस्चर नमी हटेगा, उसके बाद फिर से रेफ्रिजरेंट धीरे धीरे चार्ज करेगा। आहिस्ता आहिस्ता, जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है। बैक प्रेशर भी बहुत नॉमिनेट ले रहा है, मतलब हमारा कंप्रेसर बहुत सही चल रहा है। और लोगों का एक ही क्वेश्चन रहता है बैक प्रेशर। तो दोस्तों बार बार वही बात बोलना भी अच्छा नहीं लगता है। आप मेरे वीडियो को वॉच करिए और लाइक कमेंट ज़रूर करिए दोस्तों। Thank you.